नमस्कार आप देख रहे हैं सा न्यूज इंडिया बिहार पुलीस परिक्षा को लेकर के एक बड़ी खबर सामरे आ रही है वैसे स्टुडेंट जिसका परिक्षा 20 जनवरी को होने वाला था उसका परिक्षा अस्थागित कर दिया गया है जैसे कि आप देख सकते हैं यह उफिसली नोटिफिक्षा आपको दिख रहा होगा इसमें साप साप कहा गया कि जो 20 तारिकों परिक्षा होने वाला था किसी आपरन कारे से उसको अस्थागित कर दिया गया है अभ यह परिक्षा कब लिया जाएगा इसको लेकर कोई नोटिफिकिएशन अभी दिया नहीं गया है बताया गया है उप सिल्ली वेब साइट पर जो बिहार पुलीस का वेब साइट है तो वहाँ पर बताया गया है कि इसका जो अगला आदेश होगा वो आपका परिक्षा के डेट के रिगार्डिंग रहेगा जो भी नया नोटिपिकेशन आएगा वो आपका उसमें परिक्षा का डेट मिंसन रहेगा ते बड़ी खबर है अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए 20 जनुरी को जो परिक्षा होने परिक्षा होने वाले थे वह यहां पर आपका अस्थागित कर दिया गया है 100% सही न्यूज आपको हम प्रोवाइट कर अपने चैनल के माध्यम से अपने दोस्तों के साथ जितनी जल्दी हो सके इस वीडियो को सेर कीजिएगा क्योंकि कापे सारे स्टुडेंट 20 जनुरी का वेट कर रहे हैं अपने परिक्षा को लेकर के तो कई सरे कारण हो सकते हैं अगर हम संभावित कारण की बताएं तो यहां पे जिस तरह से भगदल मचा था 12 जनुरी को परिक्षा सेंटर पहुशने के दोरान तो उसको लेकर के में भी हो सकता है सरकार आपके लिए स्पेशल ट्रेन की बेवसा करने को लेकर के यहां पे अभी नहीं होगी ततपर इसलिए उन्हों डेट पॉस्पन करना सही समझा ताकि आगे जो भी डेट रखा जाएगा उसमें चातरों को कोई परिसाई ना हो तो यह हम आपको संभावित कारण बता रहे हैं हलाकि जो भी कारण आपका जdoo नोटेटोकीचान आयों उसमें कुछ पटाया नहीं चारण से परिक्षा के डिट को पॉस्पन किया रहा है उसमें साब साब किया इसके प्रिक्षा चाब क हो मुच्च्छ पहले प्रवाइट कराएं कैमरपर 했बा के साथ का सी आरवत हैas नींज इंडिया